ज्योतिष में बुध ग्रह को बुद्धि, वाणी, निवेश, संवाद, कला, गणित और ज्ञान का कारक ग्रह माना जाता है। कहा जाता है कि बुध ग्रह राहु-केतु और मंगल से शत्रु का भाव और सूर्य शुक्र से मित्रता का भाव रखते हैं। वहीं जब बुध गुरु, शुक्र, सूर्य और चंद्रमा के साथ रहते हैं तो इससे शुभ फल मिलता है। गुरु राहु-केतु, मंगल और शनि के साथ रहते हैं तो वह अशुभ फल प्रदान करते हैं। लेकिन जब बुध ग्रह किसी एक राशि से दूसरी राशि में आते हैं तो इसमें करीब 20 दिनों का समय लगता है। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कब बुध ग्रह अपनी चाल बदलेंगे, क्योंकि इससे जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। बता दें कि अपने काम करने से पहले ये जान लें कि बुध ग्रह कब वक्री हो रहे हैं। ये इसलिए क्योंकि तार्किक क्षमता, हमारी बुद्धि, हमारा व्यवहार और हमारे सोचने और समझने की शक्ति, ये सब कुछ बुध पर निर्भर होती है। खास बात यह है कि कंप्यूटर से जुड़े सभी काम बुध के अंदर आते हैं। साथ ही ये वकालत के भी कारक हैं। ऐसे में जो सभी लोग दिमाग के काम करते हैं उन्हें विशेष रूप से बुध वक्री का प्रभाव प्राप्त होता है। नए साल की शुरुआत से बुध मकर राशि में है और 14 जनवरी के दिन से वक्री हो जाएंगे। फरवरी में बुध वक्री से मार्गी हो जाएंगे। मार्च में बुध 6 मार्च को मकर से निकलकर कुंभ में प्रवेश करेंगे। वहीं 24 मार्च को वापस से बुध अपना राशि परिवर्तन कर मीन राशि में प्रवेश कर लेंगे। इसके बाद 8 अप्रैल को बुध मीन राशि से निकल जाएंगे और मेष में प्रवेश करेंगे और 24 अप्रैल को वृषभ राशि में इनका प्रवेश होगा। मई में बुध वृषभ राशि में वक्री होंगे। जून में वृषभ राशि में मार्गी होंगे। 2 जुलाई को बुध मिथुन में और फिर 16 जुलाई को कर्क में और 31 जुलाई को सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। इसके बाद 20 अगस्त को बुध कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। 10 सितंबर को बुध कन्या राशि में वक्री होंगे। 1 अक्टूबर को बुध सिंह राशि में वक्री होंगे। वहीं 2 अक्टूबर को कन्या राशि में और 26 अक्टूबर को तुला राशि में प्रवेश करेंगे। नवंबर में बुध ग्रह 13 नवंबर को वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। 2 दिसंबर को बुध ग्रह धनु राशि में प्रवेश करेंगे और 27 दिसंबर को मकर और 31 दिसंबर को धनु में वक्री होंगे। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.